बहुत ही कमाल के हैं ये किचेन टिप्स। अपना कीमती समय निकाल कर इनको ज़रूर पढ़ें। आज का हमारा टिप्स नंबर वन है, जो लोग खाना खाकर नहाते हैं उनकी त्वचा का रंग सांवला होने लगता है। टिप्स नंबर टू, लकड़ी का कंघा इस्तेमाल करें, इससे बाल कम टूटते हैं और मजबूत रहते हैं। टिप्स नंबर थ्री, अगर आप अपने पेट की चर्बी को कम करना चाहते हैं तो रोटी के साथ प्याज खाएं, पानी में नींबू निचोड़ कर पिएं, दिन में दो बार ही खाना खाएं और रात को सोने से पहले गर्म पानी या गर्म दूध जरूर पिएं। टिप्स नंबर फोर, हफ्ते में एक दो बार नारियल पानी अवश्य पिएं, इससे शरीर हमेशा स्वस्थ रहता है और शरीर में कमजोरी नहीं आती है। टिप्स नंबर फाइव, पानी में अदरक उबालकर पीने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। टिप्स नंबर सिक्स, बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए नारियल के तेल में आंवला का पाउडर मिलाकर बालों की जड़ में मसाज करने से बालों की लंबाई दो गुनी तेजी से बढ़ती है। टिप्स नंबर सेवन, रात को नाभि में तेल डालकर सोने से दिमाग तेज काम करता है और इससे स्वास्थ्य भी ठीक रहता है। टिप्स नंबर एट, लहसुन की कटी हुई कलियां हो या साबुत कलियां फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। लहसुन नरम होकर अंकुरित होने लगता है, इसका स्वाद कम हो जाता है और जो लहसुन का लाभकारी गुण होता है वह खत्म होने लगता है। टिप्स नंबर नाइन, अगर केला खाने से आपको कब्ज की प्रॉब्लम होती है तो केला खाते समय उस पर थोड़ा सा काला नमक डालकर खाएं, इससे कब्ज की समस्या नहीं होगी। टिप्स नंबर टेन, जिन औरतों की त्वचा रूखी और खुश्क होती है उन्हें नाशपाती का सेवन करना चाहिए। टिप्स नंबर इलेवन, खाने में रोजाना दही का सेवन जरूर करें, यूरिन इन्फेक्शन नहीं होता है। टिप्स नंबर ट्वेल्व, ज़्यादा चीनी वाली चाय पीने वाले लोग जल्दी ही मोटापे का शिकार हो जाते हैं। टिप्स नंबर थर्टीन, उबले हुए चावलों को कई दिनों तक फ्रिज में रखकर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इससे शरीर में मैदा खराब होने के साथ-साथ कई बीमारियां भी हो सकती हैं। टिप्स नंबर फोर्टीन, रोज गुड़ खाने से चेहरे पर आए हुए काले दाग और पिंपल दूर हो जाते हैं। टिप्स नंबर फिफ्टीन, ज़्यादा कफ होने पर केला और शहतूत खाना फायदेमंद होता है। टिप्स नंबर सिक्सटीन, जो लोग खाना तेज़ी से खाते हैं उनको दिल की बीमारी हो सकती है। खाना जल्दी हजम नहीं होता और ये मोटापे का कारण भी बन सकता है। खाना हमेशा आराम से और चबा चबा कर खाना चाहिए।
टिप्स नंबर सेवनटीन, टमाटर का सूप पीने से वजन कम होता है और यह आंखों और त्वचा के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। टिप्स नंबर एटीन, लंबे समय से झुककर टीवी देखने से रीढ़ की हड्डी और गर्दन से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं। टिप्स नंबर नाइनटीन, ज़्यादा चाय के सेवन करने से दांतों के एनेमल पर बहुत बुरा असर पड़ता है। टिप्स नंबर ट्वेंटी, कच्ची मूली खाने से दिमाग बहुत तेज होता है। टिप्स नंबर ट्वेंटी वन, अपनी डाइट में पुदीने वाली चटनी जरूर शामिल करें। इसके इस्तेमाल से थकावट महसूस नहीं होगी। टिप्स नंबर ट्वेंटी टू, रात की बची हुई रोटी में फाइबर अधिक मात्रा में होता है। बासी रोटी को दूध के साथ खाने से अपच, गैस, एसिडिटी में राहत मिलती है। बासी रोटियां खाने से शरीर को बहुत लाभ मिलता है। टिप्स नंबर ट्वेंटी थ्री, यदि आपको अक्सर मुंह में छाले होने की शिकायत रहती है तो रोजाना खाना खाने के बाद गुड़ चूसना न भूलें। ऐसा करने से छाले नहीं रहेंगे। टिप्स नंबर ट्वेंटी फोर, अगर कफ की समस्या है तो खजूर गर्म पानी के साथ लेने से कफ दूर हो जाता है। टिप्स नंबर ट्वेंटी फाइव, बवासीर से छुटकारा पाने के लिए सुबह खाली पेट दो आलू बुखारे खाएं। टिप्स नंबर ट्वेंटी सिक्स, जिनका पेट साफ नहीं होता है उनको रात में अजवाइन खा के सोना चाहिए। इससे उनका पेट साफ हो जाएगा क्योंकि अजवाइन में थाइमोल नाम का तत्व पाया जाता है जो पेट साफ करने में मदद करता है। टिप्स नंबर ट्वेंटी सेवन, अगर आप अपने पिचके गालों को मोटा करना चाहते हैं तो रोजाना एक सेब जरूर खाएं। सेब में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट विटामिन ए, बी और सी होते हैं जो स्किन के साथ चेहरे का मोटापा बढ़ाते हैं। टिप्स नंबर ट्वेंटी एट, दिल को रखें स्वस्थ। लहसुन खाने से आपका दिल भी बीमारियों की चपेट में आने से बचा रह सकता है। लहसुन के सेवन से ब्लड प्रेशर सामान्य रहता है, जिससे हार्ट हेल्थ में सुधार आता है। कच्चा लहसुन खाने से कोलेस्ट्रॉल लेवल शरीर में नहीं बढ़ता है। इतना ही नहीं, यह ब्लड क्लॉट बनने से भी रोकता है, जिससे हार्ट डिसीज और स्ट्रोक आने का जोखिम कम हो जाता है। टिप्स नंबर ट्वेंटी नाइन, अगर आप लंबे समय तक जवान रहना चाहते हैं और अपने आप को बीमारियों से मुक्त रखना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने गुस्से पर कंट्रोल करें।
टिप्स नंबर थर्टी, जिन औरतों की प्रेगनेंसी के बाद पेट पर दाग पड़ जाते हैं उनको पालक का रस रोजाना लगाने से दाग धीरे-धीरे कम हो जाएंगे। टिप्स नंबर थर्टी वन, हमको पूरी नींद लेनी चाहिए। नींद का असर हमारी त्वचा पर दिखाई देता है, जिससे हम बुढ़े नजर आने लग जाते हैं। इसलिए नींद कम से कम सात से आठ घंटे की जरूर लें। टिप्स नंबर थर्टी टू, एक्सपर्ट्स की माने तो वयस्कों को हेल्दी और ताकतवर रहने के लिए प्रतिदिन 60 ग्राम प्रोटीन की ज़रूरत होती है। अगर आप रोज़ दो से तीन कटोरी लोबिया की दाल खाएं तो आपके शरीर में प्रोटीन की कमी नहीं होगी और मसल्स को मजबूती मिल सकती है। बॉडी बिल्डिंग करने वाले लोगों के लिए यह दाल चमत्कारी साबित हो सकती है। टिप्स नंबर थर्टी थ्री, तरबूज शरीर की सूजन और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम कर सकता है। तरबूज में पाया जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट लाइकोपिन और विटामिन सी का कॉम्बिनेशन इन्फेक्शन को कम करने में बेहद असरदार हो सकता है। लाइकोपिन अल्जाइमर डिसीज से भी राहत दिलाने में मददगार हो सकता है। इसे ब्रेन हेल्थ के लिए अच्छा माना जा सकता है। टिप्स नंबर थर्टी फोर, चेहरे पर टमाटर को काट के आधा टमाटर में थोड़ी सी कॉफ़ी पाउडर डाल के चेहरे पर हल्के हाथों से एक दो मिनट तक मसाज करने से चेहरा खिल उठता है। टिप्स नंबर थर्टी फाइव, यदि हम रात को चावल खाते हैं तो हमको नींद न आने की समस्या हो सकती है। टिप्स नंबर थर्टी सिक्स, सुबह खाली पेट भीगे चने खाने से वजन तेजी से बढ़ता है। टिप्स नंबर थर्टी सेवन, रोजाना सुबह करी पत्ते का सेवन करते हैं तो इससे आपका वेट लॉस होने लगता है। टिप्स नंबर थर्टी एट, छोटे बच्चों को सरसों की तकिए पर सुलाने से सिर गोलाकार में रहता है और बच्चों के लिए सरसों का तकिया बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। टिप्स नंबर थर्टी नाइन, बालों को झड़ने से रोकना है तो बालों पर हमेशा गुनगुना तेल ही लगाएं। दोस्तों, हमारी बताई गई है जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया के लिए है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर आप डॉक्टर से पहले सलाह लेकर ही यह नियम अपनाएं। तो दोस्तों, अगर ये जानकारी आप सभी लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।